Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। I am Pratibha Sharma और हमारे आज का टॉपिक है इंसेक्ट के विंग्स। तो अगर हम इंसेक्ट्स के विंग्स की बात करें तो वो कौन से सेगमेंट पे पाए जाते हैं और कहाँ पर पाए जाते हैं, यही पहला क्वेश्चन बन जाता है। तो ऐसे ही कुछ सवाल जो हैं आज हम क्लियर करने वाले हैं। सबसे पहले ये थॉरेक्स पे पाए जाते हैं और थॉरेक्स के मीजो एंड मेटाथॉरेक्स पर ये लोकेटेड होते हैं। ठीक है, ये आपका पहला क्वेश्चन बन जाता है। दूसरा क्वेश्चन आपका बनता है टेरोथोरेक्स। थॉरेक्स के ऊपर जो मीजो और मेटा, अ, थॉरेक्स होता है, थोरेसिक सेगमेंट्स होते हैं, उसके ऊपर जो विंग्स लगे होते हैं उसको ऑल टुगेदर क्या बोला जाता है, टेरोथोरेक्स बोला जाता है। ठीक है, ये हो गया आपका सेकंड क्वेश्चन। ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस आज के सेशन में हम कंप्लीट करने वाले हैं। पर उससे पहले अगर आप हमारे साथ जुड़े नहीं हैं, यहाँ पर पहली बार आए हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे साथ टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। लिंक आपके सामने दिया हुआ है। अब बात आती है कि ये जो विंग्स होते हैं ये ट्रायंगुलर शेप के होते हैं। मोस्टली जो विंग्स होते हैं इंसेक्ट के वो ट्रायंगुलर शेप के होते हैं। थर्ड क्वेश्चन, तो I hope ये तीन क्वेश्चन तो आपके तैयार हो गए होंगे। अब आते हैं हम डिफरेंट Types Of Wings पे। हर इंसेक्ट के अलग-अलग टाइप के विंग्स होते हैं जो कि एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। तो वही हम शुरुआत करेंगे। सबसे पहला अगर हम बात करें तो वो आ जाता है हॉल्टेयर्स। ये जो हॉल्टेयर्स Types Of Wings हैं ये डिप्ट्रा ऑर्डर में आते हैं, यानी हाउस फ्लाई या मॉस्किटो में आते हैं। वो डिप्ट्रा ऑर्डर के इसलिए कहलाते हैं क्योंकि उसमें सिर्फ दो पंख होते हैं, डाइप्ट्रा है ना, तो टेरा मीन्स विंग्स और डाई मीन्स टू। लेकिन एक्चुअल में इनके पास फोर विंग्स होते हैं, जिसमें से दो विंग्स जो हैं वो रिड्यूस हो गए होते हैं, खत्म हो चुके होते हैं, ठीक है, मॉडिफाई हो चुके होते हैं और वो उड़ने के काम नहीं आते, सिर्फ बैलेंस बनाने के काम आते हैं। सो हॉल्टेयर्स डिप्ट्रा में आते हैं। पहला क्वेश्चन ये, हॉल्टेयर्स में आपके जो हाइंड विंग्स हैं, पीछे वाले विंग्स हैं, वो रिड्यूस हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं ऑलमोस्ट। उसके बाद अगर हम दूसरे टाइप ऑफ विंग की बात करें तो दूसरा विंग आ जाता है टेगमिना। टेगमिना विंग्स होते हैं जैसे कि लेदरी टाइप के विंग्स होते हैं वो, जैसे आपने कॉकरोच के देखे होंगे या ग्रास हॉपर के देखे होंगे, ठीक है। तो, अ, you can say leathery wings या parchment like wings are known as tegmina, ठीक है, उसको टेगमेन बोलते हैं बेसिकली, और इस विंग टाइप को टेगमिना बोल देते हैं। और ये ग्रास हॉपर और कॉकरोच में होता है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब हम थर्ड टाइप ऑफ विंग की बात करते हैं और third type of wing very important, it's elytra.
ये जो इलाइट्रा है ये किसमें पाया जाता है? बीटल्स में पाया जाता है, ठीक है। और इलाइट्रा के जो विंग्स होते हैं, फोर विंग्स, वो बहुत ही हार्ड होते हैं, सख्त होते हैं, स्क्लेरोटाइज्ड होते हैं, जैसे कि बीटल्स के होते हैं, है ना। इसमें आपके हाइंड विंग्स फोर विंग्स के नीचे छुपे होते हैं, फोर विंग्स हाइंड विंग्स को प्रोटेक्ट करके रखते हैं, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। देन एक और टाइप आता है हेम इलाइट्रा। हेम इलाइट्रा, ये जो hemielytra type of wings हैं ये ट्रू बग्स में पाए जाते हैं। हेम मतलब आधा, आधे विंग्स हार्ड होंगे, आधे विंग्स मेम्ब्रेनस होंगे, ठीक है। मेम्ब्रेनस विंग्स बिल्कुल ऐसे झिल्लीदार टाइप के होते हैं, पतले पतले से विंग्स जैसे हनी बी के होते हैं, तो आधे विंग्स वैसे होंगे और आधे विंग्स कठोर होंगे, हार्ड होंगे। That is hemielytra. Examples are true bugs. Now there is one more type, that is fringed wings. Fringed wings, ये विंग्स जो हैं ये थ्रिप्स में पाए जाते हैं, बहुत छोटे होते हैं साइज में और उसमें ऐसे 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 छोटे छोटे ऐसे सीटे टाइप के होंगे, बाल टाइप के आपको लगेंगे, और ये स्विम कर सकते हैं थ्रू एयर, बहुत लंबी ये छलांग मार सकते हैं हवा में, और थ्रिप्स में ये होता है, ठीक है। अब अगली हम बात करें तो membranous wings, membranous wings and last one is scaly wings. जो मेम्ब्रेनस विंग्स होते हैं वो पाए जाते हैं हनी बी में या ड्रैगन फ्लाई में, जिसमें बहुत ही ट्रांसपेरेंट विंग्स रहते हैं, आपको वेन्स भी साफ-साफ दिखाई दे जाती हैं। इसके साथ ही स्केली विंग्स होते हैं लेपिडोप्टेरा में, यानी बटरफ्लाई में। सुंदर सुंदर कलरफुल स्केल्स आपको देखने को मिलते हैं और वो बटरफ्लाई में होते हैं। यहीं से आपके सारे क्वेश्चंस आ जाते हैं। अब इसके क्वेश्चंस आपको रिवाइज करने हैं तो आप मेरे साथ छः बजे डेली जुड़ सकते हो उड़ान क्लासेस में। उड़ान एग्रीकल्चर क्लासेस एक इनिशिएटिव है genetics, plant breeding, seed science और entomology के एमसीक्यूज और कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने का। तो आशा करती हूँ आप छह बजे Agriculture Adda247 के इस यूट्यूब चैनल पर आएंगे, हमारे साथ जुड़ेंगे और अपनी तैयारी जो है बहुत अच्छे से करेंगे। All the very best, bye bye, take care and stay safe. Thank you.